कुछ दिनों पहले तक जो लोजपा सांसद चिराग पासवान प्रधानमंत्री मोदी को अपना राम और खुद को हनुमान बता रहे थे, अब लगता है उनके सब्र का बांध टूट गया है, क्योंकि कहा जाता है कि सियासत में ना कोई स्थायी दोस्त होता है और ना दुश्मन। नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार और आप देख रहे हैं Janta Junction. ये हर कोई जानता है कि चिराग पासवान लगातार प्रधानमंत्री मोदी में अपनी आस्था व्यक्त करते रहे हैं और उन्हें अपना राम और खुद को हनुमान बताते रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से बीजेपी के द्वारा चिराग पासवान को एक के बाद एक सियासी झटके दिए जा रहे हैं, लगता है कि अब लोजपा आर पार करने के मूड में आ चुकी है। आपको बता दें कि अब तक लोजपा ने बीजेपी पर सबसे बड़ा सियासी हमला किया है और यहां तक आरोप लगा दिया है कि बीजेपी अब चिराग पासवान से डर गई है। जिस तरीके से चिराग पासवान आशीर्वाद यात्रा के दौरान पूरे bihar में घूम रहे हैं, उन्हें लोगों का समर्थन मिल रहा है, बीजेपी से डर गई है और इसी को देखते हुए उसने आशीर्वाद यात्रा का नाम भी चुरा लिया है और उन्नीस अगस्त से जन आशीर्वाद यात्रा रैली निकालने जा रही है। तो इस तरीके से अब तक कह सकते हैं लोजपा का बीजेपी पर सबसे बड़ा सियासी हमला है और लगता है कि लोजपा ने अब आर पार करने का मूड बना लिया है। आपको बता दें कि लोजपा के प्रदेश प्रवक्ता राकेश रोशन ने यह बात कही है। राकेश रोशन जो 2020 के विधानसभा चुनाव में राघोपुर से तेजस्वी यादव के खिलाफ चुनाव में उतरे थे, उन्होंने ये आरोप लगाया है, प्रदेश प्रवक्ता आरोप लगा रहे हैं, मतलब लोजपा के आलाकमान नेता जो हैं चिराग पासवान की सहमति से ही ये बात कह पा रहे होंगे। तो अब कहीं ना कहीं लोजपा पूरे फुल एक्शन मोड में है। एक बात और लोजपा ने बड़ी प्रमुखता से कही है, जहां आरजेडी को भी घेरा है। उन्होंने कहा है कि आरजेडी लगातार मुस्लिम वोट बैंक का इस्तेमाल करती रही है, लेकिन वाकई में मुस्लिम जो समाज है उसका कोई फायदा नहीं हुआ है। उसी तरीके से पूरे bihar में लोग सिर्फ दो पॉलिटिकल पार्टी पर डिपेंडेंट है, एक तरफ आरजेडी है तो दूसरी तरफ जेडीयू और बीजेपी की गठबंधन वाली सरकार है, जहां जेडीयू लगातार दलित महादलित को ठगती रही है, वहीं बीजेपी फॉरवर्ड लोगों को ठगती रही है। लेकिन अब चिराग पासवान के नेतृत्व में जो तमाम दलित महादलित फॉरवर्ड और मुस्लिम लोग हैं, अब अब वो कहीं ना कहीं चिराग पासवान को अपना समर्थन दे रहे हैं और अब bihar की सियासत में चिराग पासवान एक नए विकल्प के तौर पर उभर गए हैं। आपको बता दें, पिछले कुछ दिनों से लगातार आरजेडी चिराग पासवान पर डोरे डाल रही है। लालू यादव ने यहां तक कह दिया कि चिराग पासवान के साथ जो कुछ भी हुआ, जिस तरीके से पशुपति कुमार पारस ने उनको धोखा दिया है, लेकिन चिराग पासवान ही वाकई में लोजपा के नेता हैं और उनको अब तेजस्वी यादव के साथ आ जाना चाहिए। चिराग पासवान ने लालू यादव को धन्यवाद तो किया था, लेकिन तेजस्वी यादव के साथ आने के सवाल पर वो कट गए और अब लगता है कि चिराग पासवान bihar में लगातार अपने जनाधार को मजबूत करने के बाद तीसरा विकल्प बनने की तैयारी में है और राकेश रोशन के बयान से भी ऐसा ही लग रहा है। अब लोजपा कहीं ना कहीं किसी गठबंधन में न जाकर लोगों को यह साफ संदेश देने की कोशिश कर रही है कि चिराग पासवान एक ऐसा युवा है जो दलित महादलित समाज से है और वो अब तीसरे विकल्प के रूप में मौजूद है।
तो पूरे खबर का लबोलुआब यही था कि अब तक लोजपा जो बीजेपी को लेकर कहीं ना कहीं बैकफुट पर थी, बैकफुट पर थी, खुलकर अटैक नहीं कर रही थी, अब एक बड़ा हमला बीजेपी पर सीधा आरोप लगा दिया कि बीजेपी ने लोजपा के आशीर्वाद यात्रा के नाम की चोरी करी है और बीजेपी चिराग पासवान से डरी हुई है, क्योंकि आशीर्वाद यात्रा के दौरान पूरे bihar से चिराग पासवान को समर्थन मिल रहा है। आप देखते रहें जनता जंक्शन, आपको bihar की तमाम छोटी बड़ी खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे। साथ ही साथ लोजपा के इस बयान के बाद स्वाभाविक है कि अब बीजेपी की तरफ से भी इस पर पलटवार किया जाए। जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा हम आपको उसे तलाह करेंगे। आप देखते रहे जनता जंक्शन, हम आपको bihar की तमाम छोटी बड़ी खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।